Hello everyone, welcome to RaGya Edu Point channel. जैसा कि हम अभी ये देख रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि हम इंडियन मैप के बारे में और वर्ल्ड मैप के बारे में डिस्कस करना चाहेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि वर्ल्ड मैप ये कैसे बना है, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए कि आप इसको एक अर्थ मान लीजिए, ठीक है, मेरे हाथ को एक अर्थ मान लीजिए और अर्थ को या ऐसे अर्थ मान लीजिए, ठीक है। उसके बाद हम इसको यहाँ से यहाँ से भी यदि ब्रेक करेंगे तो यदि हम इस अर्थ को मान लें और ब्रेक करें और इसको ऐसे कर दें तो ये जो ऊपर पर जो सरफेस आएगा तो उसी में ये जो पोर्शन आता है ये वर्ल्ड मैप कहलाता है। मतलब ये इसके ऊपर पे बने हुए छोटे छोटे कंटिनेंट हैं जो ऐसे सर्कल के रूप में रहते हैं। यदि उनको हम बाइसेक्शन करके ऐसा स्ट्रेट कर दें पट्टी की तरह तो ये अपने को मिल जाएगा। तो इसको याद करने का सबसे अच्छा तरीका है कि इसको क्लासीफाई कर देते हैं। तो जैसे ये वर्ल्ड मैप को अपन क्लासीफाई करते हैं तो अपने पास एक ओशन आता है जो मतलब पानी रहते हैं चारों तरफ, और एक होते हैं कंटिनेंट जो ये सब रहते हैं जहाँ पे हम मतलब रहते हैं, वो सब कंटिनेंट कहलाते हैं। तो इसके लिए ट्रिक बनाया है मैंने कि जैसे ओशन के बारे में जानना है तो इस दुनिया में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्या होता है, तो इस दुनिया में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है पैसा, ठीक है। तो पैसा के थ्रू हम किसको जानते हैं, ओशन को जानते हैं। तो पैसे का सबसे है कि ये दुनिया में पैसा चलता है, तो देखिए यहाँ पे P A I S A, पैसा, ठीक है, पैसा पैसा। अब इसको ये भी देख लीजिएगा कि यहाँ पे पी है तो यदि यहाँ पर भी ये एरिया को भी पैसिफिक ओशन से करेंगे, क्यों? क्योंकि देखिए मैंने आपको बताया था बताया था कि ये सर्कल है और ये ऐसे टूटा है, फिर जब अपन इसको ऐसा जोड़ेंगे तो ये जुड़ जाएगा इस पॉइंट पे। तो सेम इस प्रकार यदि हम इसको जोड़ेंगे तो यहाँ पे पी है तो यहाँ पे आके पी मिलेगा, तभी तो ये जुड़ के एक सर्कल बनाएगा। इसलिए यहाँ पे पी है और यहाँ भी पैसिफिक ओशन है, ठीक है। तो देखिए अपन पैसा से याद करेंगे तो ये पैसिफिक ओशन, ये अटलांटिक ओशन, ये इंडियन ओशन, ये सदर्न ओशन और ये आर्कटिक ओशन, ये आर्कटिक ओशन, ठीक है। तो यदि एरिया वाइज भी पूछा जाता है तो यही उसका सीक्वेंस है। पैसा, पैसा मतलब यदि अपन को एरिया वाइज बोला जाएगा कि एरिया वाइज ओशन को जमाया जाए तो एरिया वाइज ही पैसा के रूप में इसको याद रखेंगे कि Pacific, Atlantic, Indian Ocean, Southern Ocean और आर्कटिक ओशन। तो पांच हमारे ओशन होते हैं। इसके बाद जो मेन लैंड होते हैं जहाँ पे हम रहते हैं उसको बोलते हैं कंटिनेंट। जो चारों तरफ से पानी से घिरा रहता है उसको बोलते हैं कंटिनेंट। यदि मैं और थोड़ा सा इसको ब्रीफली समझाऊं आपको, मतलब और थोड़ा अच्छे से एक्सप्लेन करके समझाऊं, तो जैसे मान लीजिए कोई छोटा सा एरिया है, यदि वो चारों तरफ पानी से घिरा हुआ है तो उसको बोलते हैं आइलैंड। जैसे यहाँ पे अंडमान निकोबार होता है इंडिया के पास, लक्षद्वीप हो गया यहाँ पे, ये सब क्या होते हैं, ये सब होते हैं आइलैंड।
लेकिन जब कोई बहुत बड़ा मेनलैंड चारों तरफ से पानी से घिरा हो तो उसको बोलते हैं कंटिनेंट, ठीक है। तो इस प्रकार जो हमारे कंटिनेंट हैं वो सात होते हैं। तो मतलब ओशन पाँच होते हैं और कंटिनेंट होते हैं सात। तो सात में ये जो कंटिनेंट है ये सब यहाँ पे हैं। तो इसको जानने के लिए हम इसके एक और मैप देखते हैं जिसमें इसके पूरा नाम क्लियर होगा इसको, ये देखिए। तो जैसे मैंने देखिए ओशन बता दिया था, पैसिफिक, अटलांटिक, इंडियन, सदर्न और आर्कटिक, वैसे ही हम देखते हैं कंटिनेंट के बारे में। तो देखिए कंटिनेंट क्या होता है कि कंटिनेंट यहाँ से चालू करते हैं किनारे से। तो देखिए नॉर्थ अमेरिका, ये इसको बोलते हैं साउथ अमेरिका, ये होता है अफ्रीका, ये पोर्शन होता है यूरोप, ये होता है एशिया, ये होता है ऑस्ट्रेलिया। तो ऐसे करके एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः, और यहाँ पे एक सदन के पास होता है अंटार्कटिका, जो पूरा बर्फ़ से घिरा रहता है। तो इस प्रकार हमारे पास सात कंटिनेंट हो जाते हैं। अब बारी आती है कि हम लोग को अलग-अलग जानने के लिए एरिया वाइज क्या होता है, ये वाइज क्या होता है, उसको अपन जानते हैं, ठीक है। तो देखिए ओशन को मैंने बताया कि पैसा ये एरिया वाइज होता है, पैसिफिक, अटलांटिक, इंडियन और सदर्न और आर्कटिक। उसी प्रकार कंटिनेंट होते हैं। तो देखिए ओशन में तो कोई रहेगा नहीं, तो बस ये एरिया वाइज ही रह सकता है। लेकिन जो कंटिनेंट होते हैं ना वो दो प्रकार के होते हैं। कंटिनेंट एक होते हैं एरिया वाइज और एक होता है पॉपुलेशन वाइज। तो देखिए इसका मैंने ये ट्रिक बनाया है कि जो एरिया है वो ए ई ए होता है और जो पॉपुलेशन होता है वो भी ए ई ए होता है। लेकिन इसमें डिफरेंस ये है कि जैसे आपको किसी एरिया को दिखाना है तो एरिया को दिखाने के लिए आपको पांच हाथों का इस्तेमाल करना पड़ेगा, पाँच हाथ, पाँच उंगलियों का इस्तेमाल करना पड़ेगा। पांच उंगलियों से बताएंगे ना, देखिए ये एक समान है, इसका एक एरिया है। तो उसी प्रकार यदि हम लोग को एरिया दिखाना है तो पाँच ए एक साथ रहते हैं, उसके बाद फिर आता है ई, उसके बाद फिर आता है एक ए। लेकिन जब हम पॉपुलेशन की बात करते हैं तो पॉपुलेशन कैसे करते हैं, एक और एक मिलके ही पॉपुलेशन को बढ़ाते हैं, ऐसा याद रखेंगे, एक और एक मिलके ही पॉपुलेशन को बढ़ाते हैं। तो दो ठो ए यहाँ पे रहेगा, एक ई यहाँ रहेगा और चार ए यहाँ रहेगा। अब हम पढ़ लेते हैं। तो देखिए जो ए है ना, एशिया और अफ्रीका, ये तो आपको याद रखना ही रखना है, अगर एरिया वाइज भी देख लिया जाए और पॉपुलेशन वाइज भी देख लिया जाए तो एरिया एशिया और अफ्रीका पहले और दूसरे नंबर पे आते हैं। तो देखिए एरिया वाइज देखेंगे अपन तो एरिया एशिया और अफ्रीका, और यहाँ पे पॉपुलेशन वाइज देखेंगे तो एशिया और अफ्रीका, ये दोनों तो रहेंगे ही रहेंगे, ठीक है। अब बारी आती है एरिया की। तो देखिए एशिया अफ्रीका ये दो आ गए, एशिया आ गए, अफ्रीका आ गया। उसके बाद यहाँ देखिए ए ए ई इसको मानिए तो यहाँ पे आएगा नॉर्थ अमेरिका, यहाँ पे आ जाएगा साउथ अमेरिका और ये आ जाएगा अंटार्कटिका। ये करके पाँच ए यहाँ से हो जाते हैं, Asia, Africa, North America, South America और अंटार्कटिका। फिर एक ई आएगा तो ये एक यूरोप और ये ओशनिया बोल सकते हैं इसको, और ये इसको दूसरा नाम ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया वैसे नाम है इसका, ओशनिया भी बोलते हैं। तो इस प्रकार यहाँ पे ये एरिया वाइज सीक्वेंस हो गया। उसके बाद हम पॉपुलेशन वाइज जाएंगे तो पॉपुलेशन वाइज में तो एशिया अफ्रीका रहेंगे ही, और इसको हमने ट्रिक क्या याद रखे थे कि एक और एक मिलकर ही पॉपुलेशन बढ़ाते हैं, तो एशिया अफ्रीका हो गया, उसके बाद ई आ जाएगा तो यूरोप, उसके बाद फिर से वही चार ए में पहले नॉर्थ अमेरिका, फिर साउथ अमेरिका, फिर आता है ऑस्ट्रेलिया जिसको ओशनिया बोलते हैं, फिर अंटार्कटिका सबसे लास्ट, क्योंकि अंटार्कटिका में बहुत मतलब लोग रह ही नहीं सकते क्योंकि वहाँ पे पूरा बर्फ़ है।
ठीक है, तो थैंक यू गाइस. इस वीडियो में हमने कंटिनेंट और ओशन के बारे में जाना, एरिया वाइज, पॉपुलेशन वाइज। आगे की जानकारी के लिए सेपरेटली सेपरेटली हम कंटिनेंट और ओशन के बारे में बात करेंगे। तब तक आगे का वीडियो का आप इंतज़ार कीजिए। धन्यवाद।